बिहार में इस बार किसकी सरकार आएगी? अभी तो समझे में नहीं आरे जब जीते का तब समझे में आरे अभी हम आए हैं पटना के गांधी मैदान के पास चूकि ऐलेक्शन बिहार में आचुका है सरगर्मियां तेज है तो देखे कि जनता गा रुक किस ओर है आई कुछ लोगों से बात करते हैं सर आप अपना नाम बताएगे पपु कुमार सिंग पपु जी क्या लगता है कि बिहार में इस बार किसकी सरकार आएगी अभी तो समझे में नहीं आ रहे जब जीतेगा तब समझे में आ रहे करतेगा हमारे साथ कुछ और भी लोग हैं उनसे हम आई ये बात करने की कोशिश करते हैं सर आपका नाम क्या है नाम दिलिप जी क्या लगता इस बार बिहार में किसकी सत्ता आएगी तेजश्वी यादब की क्यूं इसलिए कि उसका डेवलोप्मेंट अच्छा खासा है डेवलोप्मेंट उनका अच्छा खासा है अभी तक तो वो सत्ता में आए भी नहीं है तो आप कैसे कह सकते हैं डेवलोप्मेंट अच्छा है आपकी बार बिहार में तेजश्वी यादब की सरकार आएगी और भी कुछ लोग है हमसे उनसे चलिए बात करने के कोशिश करते हैं कि चुनाओ तो नजदिक आ गया है आईए कोशिश करते कुछ और लोगों से पुर्ण की परतिकिडिया लेने के लिए क्या कहते हैं बिहार के में सत्ता किसकी आ सकती उसको लेकर सर आप अपना नाम बताएगी मनो जी क्या लगता है इस वार में किसकी सत्ता आएगी आर्ज क्यों कि रोजगार के लिए वह बात ऐसा बोले है कि हां रोजगार देंगे तो बहुत बहुत सब्सक्राइब नया नेता चुनना चाहरा है अब नेतेश कुमार से कोई उमीद नहीं अब पंदरा साल से तो देखी रहा है दसल पंदरा सालों में उन्होंने जो काम किया जो उन्होंने दी उससे आप लोग खुश नहीं है खुश तो है लेकिन अभी थोड़ा इलहाल अभी बहुत कुछ युगा को प्रब्लम सहना परा बहुत सब्सक्राइब दिकत हुआ युगा लोग को उसको लेकर पाविलिक लोग थोड़ा उनसे दुखी है जितिसकुमार से आप खुदे की यूबा है आपको क्या मुसीवत किन मुसीवतों का सामना करना पर आपको वही रोजगार को लेकर तो आप देख रहे हैं यह थे मनों जी जिनके बताया कि बिहार में जो यूबा बढ़गे उनको रोजगार की दिकते आ रही है यह तो बात बिल्कुत सत्त ह है और इनका कहना कि गाओं में भी आरजेडी के ही चर्चे हैं तो लगता है इस बार शायद शायद और नितिश कुमार सत्ता में ना आए आरजेडी की सत्ता है ऐसे ख़बडों के लिए जुरे रहे हमारे सब और देखते रेडी पीपल वाइस धन्यवाद